Good morning to all students, welcome to GRS Technical. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ immortal quotes language and literature. तो दोस्तों, ये जनरल नॉलेज का टॉपिक है जो कि आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ। तो प्लीज़ आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आता है हमारा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन बजा दीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कुछ महान व्यक्ति आज भी हम उन्हें याद करते हैं उनके शब्दों के कारण, उनके कोट्स के कारण। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ कोट्स बताने वाली हूँ उन महान व्यक्तियों का, और आपको पहचानना है और आपको बताऊंगी भी कि उन महान व्यक्ति का क्या नाम है। तो चलिए बिना समय गंवाए बिना आज के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है, our sweetest song are those that tell of saddest thoughts. ठीक है, our sweetest song are those that tell of saddest thoughts. इस कोट को कहा था पीबी शैली ने। याद रखिएगा, इंग्लिश में पूछा जाता है कई बार और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में बहुत ही बार पूछा गया है इन सारे कोट्स के बारे में, तो हमेशा याद रखिएगा, our sweetest song are those those the tell of saddest thought. इसको पीबी शैली ने बोला था। अगला है, some books are to be tasted, others to be swallowed and some few to be chewed and digested. याद रखिएगा, some books are to be tasted, others to be swallowed and some few to be chewed and digested. इस कोट को कहा था फ्रांसिस बेकॉन ने, याद रखिएगा। तीसरा है, he who I would he who I would not like to be slave, so I would not like to be a master. याद रखिएगा, इसको लुसीस ने कहा है। He who I I would not like to be slave, so I would not like to be a master. Next है, beauty lies in the eyes of beholder. इस कोट को कहा था प्लेटो ने। इस कोट का मतलब यह होता है कि खूबसूरती देखने वाले के आंखों में होती है। कोई अगर आपकी तारीफ़ करता है, आपको खूबसूरत बोलता है, तो उस व्यक्ति के आंखों में खूबसूरती होती है जो उस व्यक्ति ने आप में खूबसूरती देखा है। अगला है कि it is an unfortunate fact that we can secure peace only by preparing the war. एक बार मैं फिर से आप लोगों के लिए रिपीट कर देती हूँ। It is an unfortunate fact that we can secure peace only by preparing the war. इस कोट को कहा था जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने। याद रखिएगा, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने इस कोट को कहा था। अगला कोट है, take care to get what you like और you will be forced to like what you get. इस कोट को कहा था जॉन एफ केनी ने। याद रखिएगा, take care to get what you like और you will be forced to like what you get.
तो दोस्तों, ये था आज का कुछ इमोर्टल कोट्स जनरल नॉलेज जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बताया है, हमने इस वीडियो में डिस्कस करा है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन बजा लीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करिएगा। तो जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।